तो मेरा नाम है धैरी गुपता और आज मैं हूँ यहाँ वैगन आर के लांच पे इसको मौति सुजुकी कैरी है बिग न्यू वैगन आर तो सबसे पहले बात करते हैं प्राइस की इसका स्टार्टिंग प्राइस इन्होंने रखा है 4,99,000 रुपे का जो की इसके क्लोजस्स कॉंप्टीशन हिंड़ाइस सांट्रो उससे थोड़ी सी महंगी है इंड़ाइस सांट्रो स्टार्ट होती है 3.9 लाइक से लब 3,90,000 रुपे से और यह स्टार्ट होती है 4,99,000 रुपे से अब बात करेंगर इंजन ऑप्शिन्स की ये दो इंजन ऑप्शिन्स में आता है एक एंजन है आपका 1.0-L K-series एंजन और एक नया ब्राइंड न्यू 1.2-L K-series एंजन आता है जो इनका 1.0-L K-series एंजन है वो आपको मालेज देखा 22.5 km पर लीटर की वो पावर देगा 67 ब्रेक होर्स पावर और 90 Nm of टॉर्क जो 1.2 लीटर एंजन है वो आपको मालेज देगा 21.5 km पर लीटर की और 81.8 ब्रेक होर्स पावर और 113 Nm of टॉक तो देखा जाए तो वैगन आर को उन्होंने काफी बहतर बना दिया है ये इसको जादा सेफ भी बनाया है ये फिफ्ट जनरेशन हार्टेक प्लाटवाम पर बेज़ड है और उन्होंने जादा हाइट एंसाइल स्टील यूज किया है तो इससे वो कहर हैं सेफटी बहुत ज डिजाइन दे दिया है जो हेडलाइट है वही चंकी हेडलाइट है लेकिन उसमें एक ब्यूटिफुल नौच दिया है जो कि आपके फ्रंट फेंडर से मैच करता है और जो ग्रिल है वह बहुत ही खूबसूरत दी गई है एक क्रोम लाइनिंग के साथ जो बिलकुल मिडल मे कि देख रहा हूं काफी बहतरीन है और नीचे देखा जाए तो एक और फिर आपका एर इंटेक है जहां पर आपका डेडियेटर है अब साइड में आए तो हम देखेंगे कि साइड में भी इन्होंने काफी लुक्स एन्हांस कियें सबसे जादा प्रॉम्रेंट और सबसे ज चोड़ा साइड व्यू काफी नहीं होती है और ब्लाक डॉट बी पिलर भी दिया गया है तो हाला कि वैगन आर अपने लुक्स के लिए नहीं जानी जाती है लेकिन नई वैगन आरक इन्होंने लुक्स काफी एन्हांस कर दिये है अब हम आए पीछे तो बाब देखिए पह लाइट होती थी अब इन्होंने काफी ऑलॉंगेटेड लुक दे दिया है जो तो जो कि इसका रिर व्यू बी काफी एंहांस कर देती है बोल्ड स्ट्रॉंग क्रोम ऑन दी रियर हैच पीछे आपके रियर हैच में बहुत क्रोम बोल्ड वो दिया है इन्होंने लाइनिंग और एक प्लास्टिक बंपर लिप भी दिया है तो देखा जाए तो बहार से काफी एंहांस कर दिया है वैगनार का लोग के थर जनरेशन वैगनार है अब आई ये अंदर से देखते हैं कि क्या-क्या इंप्रूव्मेंट्स हुए हैं अगर अगर बात करें अंदर बैट के तो नई वैगन आर काफी थोड़ी बड़ी है अ फ्रंट से इसका जो ट्रैक होता है दो बील के बीच का डिस्टंस वह उन्फर्टी मम बड़ा है और पीछे वाले टायर का ट्रैक देखते हैं और अंदर से भी आगे का लगरूम एरी और पीछे के लगरूम एरे भी बढ़ाया है वैगन आर का वो अभी तक बहुत बढ़िया है यह आप देख रहे हैं यह एजी एस टेक्नोलोजी के साथ है जो आटमाटिक गेर शिफ्ट है मारती का तो बहुत ही अर्गोनॉमिक है गेर लेवल वाटरफॉल डिजाइन में है बिलकुल आपके हाथ में आता है टच्क्र कर सकते बॉल्म चेंज कर सकते जो बेसिक आपके कंट्रोल से हो सारे स्टेरिंग वील पर दिये गाए है अगें यह तॉप इंवेर अरियन में मिलेगा आपको जो एसी कंट्रोल्स है वो स्टैंडर्ड डाइल्स एंड बटन्स एंड है कोई बहुत जादा फैंसी हां पर नह प्लास्टिक गाडियों की है स्पैशली जो निग्जा के अंदर आती है यह निग्जा में नहीं आएगी जो निग्जा में आती है उनकी कॉलिटी बहुत जाद इंप्रूव कर गई है वित प्यानो ब्लैक फिनेश वगरा सबके साथ इसकी क्वालिटी अभी भी काफी हाड है लेकिन हम लेकिन यह होल करेगी यह हम ऐसे लगता है बिल्ट क्वालिटी इंप्रूव करी है और यह इसमें कुछ भी खराब नहीं होगा लेकिन हां थोड़ी हाड जरूर है यह प्लास्टिक लेकिन ओवर रॉल जो इसका में परपस है प्रेक्टिकालिटी वह बहुत ही बढ़िया है अब में आपको उतर को बैट के दिखाऊंगा गाड़ी में और आप देखिए सबसे वन अफ दे मेजर इसका कहते हैं सेलिंग पॉइंट रहा है इंग्रेस और आउट ग्रेस बहुती असान रहा है हमेशा से आप आईए और सीधा स्टेपिन करिए और बोस करि सीट थोड़ी इंपरूब हैं थोड़ी से बेटर बोल्शिरिंग है लेकिन हैड़ रेस्ट इंटीग्रेटेड है अजिस्टिबल नहीं है तो वेगर नहार थोड़ी जाद़ बड़ी है लेकिन इसने सब अपने सारे में प्रिक्टालिटी के चीजे रिटेन करी हैं जाद़ आप फीचर के साथ आ रही है और इंटिर भी बेटर है अब आये पीछे देखते हैं कि कैसा है सीटिंग अब आप रियर स्पीस में देखिए मेरे पास काफी लग रूम है शोल्डर रूम भी काफी एक्स्ट्रा है वह हम जब ड्राइब करेंगे तब हम आपको बताएंगे exactly कि अब देखिए लेकिन थोड़ा सा बड़ा फील हो रहा है यहां पर पीछे बैठ के एंड मेरे खाल से यह डिफिनिटल जो यह कह रहे है कि रियर लग रूम और फ्रंट लग रूम इंप्रूव किया है वह आप महसूस करेंगे जब अप गाड़ी के अंदर बैठेंगे यहा है पूरी एक लीटर की बॉटल यहां पर आ सकती है रहर पॉकिट्स में फेरंट में भी बॉर्पाकेट्स में ग्राइडरक फ्रणड ब्रणा जाता घाएगी जादा है बीफ है थोड़ा फुटवेल देखा जाए तो लोडिंग अनलोडिंग में थोड़ी से प्रॉब्लम आएगी ये लिप काफी हाई है लेकिन इसे स्पेस काफी बढ़ गई है ये भी थोड़ी आगे करें सीट तो आराम से आपके एक वीकेंड के लिए पूरे एक पर आप करें प्राइस की तो वैगन आर्ट शुरू होती है एक्स या लीटर एंजिन चार लाग औनिस हजार रुपे से फिर आता है डी एक्स या वन लीटर एंजिन जो कि है चार लाग उनतर हजार रुपे का वी एक्स आई एजिएस ऑटमेशिक ट्रांस्पेशन के साथ वी वो कॉस्ट करेगा 5,16,000 रुपे VXI 1.2 लीटर इंजिन जो है उसमें LXI नहीं है वो VXI से शुरू होता है VXI 1.2 लीटर इंजिन कॉस्ट करेगा आपको 4,90,000 रुपे ZXI 5,22,000 रुपे VXI AGS 5,36,000 रुपे ZXI AGS 5,79,000 रुपे तो यह प्राइजेज हैं वैगन आर के सारे वेरियंस के यह सारे प्राइजेज एक शोरूम डेली है तो अन रोड प्राइज के लिए आपको रेजिट्रेशन और इंशुरेंस एक्ट्रा देना पड़ेगा